जै मातादी, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रविवार की पौरानिक व्रत कथा और ये व्रत कथा इस प्रकार है प्राचिन काल में एक बुढिया रहती थी, वह नीमेत रुप से रविवार का व्रत करती थी रविवार के दिन सुर्यादे से पहले उठकर बुढिया स्नानादी से निर्वित होकर आंगन को घोबर से लिपती और स्वच करती उसके बाद सुर्य भगवान की पुजा करते वे रभिबार वृत कथा सुनकर सुर्य भगवान का भोग लगा कर दिन में एक समय भोचन करती सुर्य भगवान की अनुकंपा से बुढिया को किसी प्रकार की चिंता एवं कस्ट नहीं था दिरे दिरे उसका घर धन-धन से भर रहा था उस बुढिया को सुखी होते देख उसकी पडोसन उससे जलने लगी बुढिया के कोई गाय नहीं पाल रखे थी आते वे अपनी पडोसन के आंगन से बंधी गाय का गोबर लाती थी पडोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाय को घर के भीतर बान दिया विवार को गोबर ना मिलने से बुढिया अपना आंगन लीप नहीं सकी आंगन ना लीप पाने के कारण उस बुढिया ने सुरे भगवान को भोग नहीं लगाया उसने जल्दी से उसे चारा खिलाया पडोसन ने उस बुढिया के आंगन में बंधी सुंदर गाय और बच्डे को देखा तो वह उससे और अधिक जलने लगी तब ही गाय ने सोने का गोबर किया गोबर को देखते ही पडोसन की आँखें फटी की फटी रह गई पडोसन ने उस बुढिया को आसपास ना पाकर तुरंद उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपनी गाय का गोबर वहां रखाई सोने के गोबर से पडोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई गाय प्रति दिन सुर्य अदे से पूर सोने का गोबर किया करती थी और बुढिया के उठने के पहले ही पडोसन उस गोबर को उठा कर ले जाती थी बहुत दिनों तक बुढिया को सोने के गोबर के बारे में कुछ भी पता नहीं चला बुडिया पहले की तरह हर अभिवार को भगवान सूरी देव की वरत करती और कथा सुनती रही लेकिन सूरी भगवान को जब परोसन की चालाकी का पता लगा तो उन्होंने तेज आंधी चलाई आंधी का प्रपॉफ देकर बुडिया के गाय को घर के भीतर बांदिया वड़ीया ने सूरी का गुवर देखा तो उसे आश्चर हुआ उस तिन के बाद से बुडिया गाय को घर के भीतर ही बांदे लगी सूरी के गुवर से बुडिया कुछी दिनों में धन्वान हो गई उस बुढ़िया के धनी होने से पड़ोसन बुरी तरह जल बुनकर राक हो गई और उसने अपने पती को समझा बुजा कर उसे नगर की राजा के पास भीर दिया सुन्दर गाए को देखकर राजा बहुत खुश हुआ सुबह जब राजा ने सोने का गाए का गोबर देखा तो उसे आश्चरे का ठिकाना ना रहा राजा ने बुढ़िया से गाए और बचड़ा चेन लिया जिससे बुढ़िया की सिती फिर सिद्धाइनिया हो गई बढ़िया ने दुखी, बढ़िया दुखी होकर सुर्य देर से प्रातना की, सुर्य भगवान को भूखी प्यासी बढ़िया पर करुणा आ गई उसी राद सुर्य भगवान ने राजा को सौपन में कहा, राजन बढ़िया की गाय वा बचड़ा तुरंत लोटा दो, नहीं तो तुम पर विपत्यों का पहाड तूट पड़ेगा, तुम्हारा महल नस हो जाएगा, सुर्य भगवान के सौपन से बुरी तरह से भैवित, रभिवार का व्रत किया करें, रभिवार का व्रत करने से सभी लोगों की घर धन धाने से भर गए, राजे में चार और खुशाली छा गए, इस तरही पुरू सुखी जीवन यापन करने लगे, और इस परकार रभिवार व्रत की पराणी कथा समाव थुई